Audio Jungle.
Hello everyone, this is Saumya, welcome to DOSAR classes. आज हम स्टार्ट करेंगे Class-6 का Biology का chapter Habitat and Adaptation. ये चैप्टर Biology का लास्ट चैप्टर है। इसके पहले हम केमिस्ट्री का, फिजिक्स का एक एक चैप्टर बहुत ही अच्छे तरीके से कंप्लीट कर चुके हैं इस चैनल पे। Class-6 का साइंस का चैप्टर सारे कंप्लीट हो चुके हैं। आज ये लास्ट चैप्टर है, आप देखिए उन वीडियोस को। अगर कोई क्वेरी रह गई हो, कुछ भी आपको नहीं समझ में आ रहा है, प्लीज़ आप बॉक्स पर कमेंट करिए और हम आपकी सारे के सारे क्वेश्चंस को, सारी सारी क्वेरी को कम्प्लीटली कवर करेंगे। और बस चलिए स्टार्ट कर लेते हैं habitat and adaptation. What is habitat? Habitat क्या है? तो Habitat एक तरह का नेचुरल होम होता है, यानी किसी भी एनिमल का, किसी भी प्लांट का, जहाँ पे वो मिलता है, जहाँ पाया जाता है, वो उसका नेचुरल होम है, उसको हम Habitat कहते हैं। जैसे कि आप लोग देखते हो cactus प्लांट होते हैं, ठीक है, जो कांटे वाले प्लांट होते हैं वो कहाँ मिलते हैं? हमको ऐसे एरिया मिलते हैं जहाँ Desert है, जहाँ पर पानी वानी की कमी हो जाती है, वहाँ के एरिया में मिलते हैं, ठीक है। और कुछ जो ग्रीन प्लांट्स हैं जैसे कि, अ, नीम है, पीपल है, मैंगो ट्री है, ये सब कहाँ मिलते हैं? एक अच्छे वेजिटेशन वाले एरिया में मिलते हैं, जहाँ पर अच्छी फर्टिलिटी वाली सॉइल हो वहाँ पर मिलते हैं, ठीक है। अगर इन प्लांट्स को हम सोचें Desert में लगा दें तो वहाँ Desert में ये मर जाएंगे, नहीं सर्वाइव कर पाएंगे, ठीक है। अब जैसे फिशेज़ हैं, वाटर में रहती हैं, इनको वाटर से निकाल के अगर हम सोचें कहीं और लैंड एरिया पे रखें तो ये नहीं सर्वाइव कर पाएंगी, मर जाएंगी, ठीक है। कुछ वाइल्ड एनिमल होते हैं जो मांस खाते हैं, एक दूसरे को मार कर खाते हैं, ठीक है। इनको अगर हम अपने एरिया में, मीन्स हम लोग जहाँ सेटलमेंट है हम लोग का, जहाँ पर एक सिटी है, वहाँ पर रख दें तो ये लोगों को खा के मार, खाने लगेंगे ना, मार मार के, ठीक। तो ये भी अपने एक ऐसे एरिया में रहते हैं जहाँ पर इनके अकॉर्डिंग फूड मिल सके, ठीक है, और इनके अकॉर्डिंग रहने लायक उनका टेम्परेचर मेंटेन हो, उनके अकॉर्डिंग वहाँ का क्लाइमेट हो, उनके अकॉर्डिंग उनको वेजिटेशन मिल सके। इस तरह के, इस तरह से हर एक एनिमल का रहने की जगह दूसरी होती है, ठीक है। इसे ही उस, वो जो रहने की जगह होती है ना, उसे ही उसका Habitat कहते हैं, ठीक है। जैसे कि फ़िश वाटर में रहती है तो वाटर उसका Habitat है, और बहुत सारे एनिमल फॉरेस्ट में रहते हैं तो फॉरेस्ट उनका Habitat है। बहुत सारी बर्ड्स स्काई में रहती है तो स्काई उनका Habitat है, ठीक। एक छोटा सा एनिमल जो रेप्टाइल है वो सॉइल के नीचे बिल बनाकर रहता है तो वो उसका शेल्टर है, मीन्स वो उसका Habitat है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि हर एक एनिमल अलग-अलग फूड लेता है और अलग-अलग तरह से रहता है, तो जहाँ पर उसके लिए फूड अवेलेबल होता है, जहाँ पर उसके लिए उसके लायक का शेल्टर अवेलेबल होता है, वहीं पर वो रहता है, ठीक है। तो जहाँ पर वो रहता है उसे ही उसका Habitat कहते हैं। It means हम कह सकते हैं the natural home of the plant and animal, ठीक है। किसी भी प्लांट का हो या किसी एनिमल का हो, नेचुरल होम ही उसका Habitat कहलाता है।
It means habitat is a environment where organism live throughout the year or shorter period of time to find a mate. The habitat contain all animal need to survive such as a food and shelter. Clear हो गया? तो Habitat क्या हो गया? एक तरीका हर एक एनिमल का नेचुरल होम होता है, ठीक है। अब Habitat कितने टाइप के हो सकते हैं? भाई नेचुरल होम तो बहुत टाइप के होते हैं ना। वाटर एक अलग नेचुरल होम हो गया, टेरेस्ट्रियल एरिया एक अलग हो, होम हो गया। तो टेरेस्ट्रियल मतलब कि लैंड एरिया, जितना भी लैंड एरिया है उसको सबको एक ग्रुप बना दिया गया टेरेस्ट्रियल Habitat, ठीक। जितना भी वाटर वाला एरिया है उनको सबको एक ग्रुप में रख दिया गया एक्वेटिक Habitat, ठीक है। तो मेनली टू टाइप के Habitat होते हैं, टेरेस्ट्रियल Habitat और एक होता है एरियल सॉरी aquatic habitat, ठीक। Aerial Habitat भी एक तरह का Habitat होता है, उसको भी हम आगे देखेंगे, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर टू कैटेगरी की गई है, टेरेस्ट्रियल Habitat की और एक्वेटिक Habitat की। अब देखो लैंड एरिया की बात करते हैं तो लैंड एरिया एक तरीके नहीं होते, कई तरह के होते हैं। मीन्स लैंड एरिया में Desert भी आ जाता है, माउंटेन्स भी आ सकते हैं और एक ग्रासलैंड या फॉरेस्ट भी आ सकता है, ठीक है। उसी तरह वाटर की बात करें तो एक ओशियन का Habitat भी हो सकता है, एक पॉन्ड का Habitat भी हो सकता है। तो इस तरह से डिफरेंट डिफरेंट टाइप के Habitat होते हैं जहाँ पर अलग-अलग तरह के एनिमल मिलते हैं और जहाँ पर अलग-अलग तरह के वेजिटेशन यानी कि प्लांट्स मिलते हैं, ठीक है। तो इनको हम एक एक करके समझ समझते हैं। अब देखो सबसे पहले बात करेंगे एक्वेटिक Habitat की। तो एक्वेटिक मतलब कि वाटर, यानी a water based habitat is called aquatic habitat. तो plant and animal which is live in water, जो भी प्लांट और एनिमल वाटर में लिविंग रह सकते हैं, मतलब सर्वाइव कर सकते हैं, उन वो उनका Habitat होता है, ठीक है। जैसे कि पॉन्ड है। अब आप जब और हायर क्लासेस में जाओगे तो वहाँ पर आपको अलग-अलग टाइप के Habitat मिलेंगे। मीन्स पॉन्ड का Habitat आप अलग पढ़ोगे, लेक का Habitat अलग पढ़ोगे, रिवर का अलग पढ़ोगे, स्वैम का अलग पढ़ोगे, ओशियंस का अलग पढ़ोगे। क्यों? क्योंकि हर तरह का वाटर की क्वालिटी अलग-अलग होती है और उस क्वालिटी के अकॉर्डिंग वहाँ पर रहने वाले जो प्लांट्स हैं वो डिफरेंट होते हैं। और जब भी कभी डिफरेंट टाइप के प्लांट्स होंगे तो वहाँ पर डिफरेंट टाइप की एनिमल की भी वैरायटी होती है, ओके। तो अभी आपके कोर्स में सिर्फ पॉन्ड वाला एक्वेटिक सिस्टम है और ओशियन वाला एक्वेटिक सिस्टम है, ठीक है। तो आप यहाँ पर एक पूरा एक्वेटिक सिस्टम को देख सकते हो। ये एक तरह का सेक्शन कट दिखाया गया है। नीचे देखो सॉइल है एक पॉन्ड की और ऊपर का देखो वाटर लेवल है और जहाँ पे ढेर सारे प्लांट वेजिटेशंस आपको दिख रहे हैं और वहाँ पर बीच बीच में आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमल भी दिख रहे हैं जो अलग अलग जगह पर बैठ के अपना फूड लेते हैं, ठीक है। तो ये सब, इन सब का, इन सब जितने भी एनिमल्स हैं उन सब का जो Habitat है वो कहाँ है, वाटर है। और जितने भी प्लांट हैं उन सब का Habitat की बात करें तो वो भी वाटर है, ठीक है। तो हम कह सकते हैं ये सब एक्वेटिक Habitat में रहते हैं। अब Terrestrial Habitat, ठीक, तो a land based habitat called terrestrial habitat, यानी कि ऐसा एरिया जहाँ पर पूरा पूरा लैंड एरिया होता है उस एरिया को हम Terrestrial Habitat कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ के plant and animals which live on land are said to be live in terrestrial, ठीक है। जो भी यहाँ के वेजिटेशंस हैं और जो भी यहाँ के प्लांट्स हैं वो यहाँ पर जब सर्वाइव करते हैं तो उसको कहेंगे हम Terrestrial Habitat के हैं वो, ठीक है। जैसे एग्जांपल अगर हम बात करें Desert Habitat हो सकता है इसके लिए, माउंटेनियस Habitat हो सकता है, फॉरेस्ट Habitat हो सकता है, ग्रासलैंड Habitat हो सकता है और एक गार्डन भी हो सकता है। यानी कि हम आपको बता दें कि लैंड एरिया डिफरेंट डिफरेंट तरह का Habitat फॉर्म करता है। एक Desert भी फॉर्म करेगा जहाँ पर वाटर की कमी होगी, एक माउंटेन एरिया भी फॉर्म करेगा जहाँ बहुत कूल होगा, और एक फॉरेस्ट फॉर्म करेगा जहाँ डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वेजिटेशंस होंगे, और एक ग्रासलैंड भी फॉर्म करेगा और एक गार्डन भी फॉर्म कर सकता है, ठीक है। तो ये डिफरेंट डिफरेंट Habitat में आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमल भी मिलेंगे और प्लांट भी मिलेंगे। और अभी हमने बताया आपको जिस Habitat में जैसे प्लांट होते हैं वैसे एनिमल भी होते हैं, उन्हीं को खाने वाले एनिमल होते हैं, ठीक है। तो ये होता है Terrestrial Habitat. अभी जो Terrestrial Habitat है उनको क्लासीफाई किया गया है, ठीक। अगर उनको क्लासिफिकेशन करें तो बहुत सारा क्लासिफिकेशन निकल सकता है, बट यहाँ पर कुछ लिमिटेड चीज़ें सर क्लासीफाई की गई हैं, जैसे कि Desert Habitat हो गया और फॉरेस्ट एंड ग्रासलैंड Habitat हो गया एक, और दूसरा mountain habitat, sorry mountain habitat और पोलर Habitat. तो ये सारे जो Habitat है उनके बारे में आपको देखना है। सबसे पहले बात करते हैं Desert Habitat की। तो Desert Habitat कैसा होता है, तो यहाँ पर आप लोगों को पता है वेरी हॉट कंडीशन होती है डे टाइम पे, ठीक है। डे टाइम आप जाओगे तो बहुत हॉट होता है, बट नाइट टाइम बहुत ज़्यादा कोल्ड हो जाता है, ठीक है। यहाँ पर वाटर बहुत ही ज़्यादा कम होता है, यहाँ आर होगा। और प्लांट और एनिमल की बात करें तो cactus प्लांट यहाँ पर ज़्यादा मिलते हैं आपको। cactus मतलब जो कांटे वाले प्लांट हैं, ठीक है। और कैमल है, फॉक्स है और बहुत सारे रेप्टाइल्स हैं जैसे कि स्नेक वगैरह है, यहाँ के स्पेशल एनिमल होते हैं जो यहाँ पर पाए जाते हैं, ठीक है। अभी और कुछ भी देखेंगे हम लोग इसके बारे में, इनके फीचर्स देखेंगे प्लांट्स प्लांट्स की और एनिमल्स की। अब फॉरेस्ट एंड ग्रासलैंड Habitat, अब यहाँ जो फॉरेस्ट वाला एरिया होता है वो बहुत ज़्यादा फुल वेजिटेशन का होता है। वेजिटेशन मतलब प्लांट, यानी कि इतने वैरायटी ऑफ प्लांट यहाँ पर मिलते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप के प्लांट मिलते हैं, ठीक है। और जहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के प्लांट मिलेंगे वहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट वैरायटी के एनिमल भी मिलते हैं, क्योंकि उनके अकॉर्डिंग भी क्लाइमेट, जब किसी प्लांट को रहने के लिए क्लाइमेट इतना अच्छा है तो एनिमल को रहने के लिए भी सुटेबल होता है। तो यहाँ पर ढेर सारे एनिमल भी होते हैं, ढेर सारे प्लांट भी होते हैं, ठीक है। पूरा का पूरा एक जो Habitat कवर्ड होता है lots of plant and trees से और लॉट्स ऑफ एनिमल्स से, ओके। अब माउंटेन Habitat, माउंटेन Habitat का जो एरिया होता है, मीन्स जो लैंड होता है, वो कभी भी फ्लैटेड नहीं होता है। वहाँ पर कभी ऊंचाई होगी, कभी नीचाई होगी, ठीक। जो रास्ते भी होंगे वो प्लांट, जो माउंटेन होंगे उनको काट काट के बनाए जाते हैं, ठीक है। तो वहाँ पर एक ऐसे एनिमल होते हैं जो आराम से चढ़ सके, एक माउंटेन में चढ़ सकें और चढ़ के ऊपर तक जा सकें, अपने फूड को सर्च कर सकें और कोल्ड रीजन में सर्वाइव कर सकें, विंड, एक हाई विंड को भी सर्वाइव कर सकें, ठीक है। तो इस तरह के यहाँ के वेजिटेशन जैसे कि पाइन कोन शेप ट्री इस तरह के मिलते हैं। और एनिमल की बात करें तो याक है, शीप है, इस तरह के एनिमल मिलते हैं, ठीक है। तो डिफरेंट हो जाते हैं यहाँ के एनिमल और प्लांट दोनों ही। पोलर Habitat, अब ये पोलर Habitat क्या होता है? अर्थ आप लोगों ने देखी है, अर्थ जो ग्लोब है और ग्लोब के जो नीचे का पूरा सदर्न पार्ट है और ऊपर का पूरा नॉर्थ वाला एरिया है, इतना इतना पूरा पूरा वो क्या है, पोलर रीजन कहलाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ तक सन की लाइट नहीं पड़ पाती है, जिसकी वजह से ये पूरा एरिया एकदम ठंडा होता है, फ्रीज होता है। यहाँ पर वाटर भी बिल्कुल आइस के फॉर्म में होता है, ठीक है। तो यहाँ इतने ठंडे एरिया में कुछ ही प्लांट सर्वाइव कर पाते हैं और कुछ ही एनिमल सर्वाइव कर पाते हैं, ठीक है। एनिमल की बात करें तो पेंगुइन बहुत ही फेमस नेम है, आप लोगों को सबको पता होगा कि ये ठंड में ही रहते हैं, यहीं खेलते हैं, यहीं बड़े होते हैं, ठीक है। तो पोलर Habitat एक अलग वेजिटेशन और अलग एनिमल फॉर्म करता है, ओके। तो इस तरह से आप पढ़ लिए Terrestrial Habitat कौन कौन से हो सकते हैं। अब देखो Aerial Habitat कौन से हो सकते हैं। अभी हमने बात की थी कि Terrestrial Habitat होता है और aquatic Habitat होता है। इसके अलावा एक थर्ड भी आता है Aerial Habitat. एरियल का मतलब होता है एयर से रिलेटेड, ठीक है। तो एयर में रहने वाले जो एनिमल होते हैं उनको कहते हैं हम, वो Aerial Habitat में रहते हैं, ठीक है। जैसे कि बहुत सारे बर्ड्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, बैट भी इसी में आ जाएगा। ये जो फ्लाई करते रहते हैं और स्काई में उड़ते रहते हैं आराम से, और जब कभी थकते हैं तो जाके किसी प्लांट के ऊपर वाले एरिया में बैठते हैं जाके, ठीक है। तो इस Habitat को, इस एरिया को हम कहते हैं Aerial Habitat.
ठीक है, अब Adaptation क्या होता है, व्हाट इज़ Adaptation? देखो उतनी देर से हम बार बार कह रहे हैं कि हर एक पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में डिफरेंट डिफरेंट टाइप के वेजिटेशंस होते हैं और डिफरेंट डिफरेंट टाइप के एनिमल्स होते हैं। ठीक है, तो क्यों होते हैं? मीन्स अगर हम कह रहे हैं वाटर के अंदर फिशेस होती हैं, वहाँ पर डिफरेंट एनिमल होते हैं, एक फॉरेस्ट में डिफरेंट एनिमल होते हैं, पोलर रीजन पर डिफरेंट एनिमल होते हैं, तो क्यों होते हैं? ठीक है, वो इसलिए होते हैं क्योंकि हर एक एनिमल अपने अपने एनवायरनमेंट में रहने के लिए एडाप्टेड हो जाता है। ठीक है, Adaptation क्या है, व्हाट इज़ Adaptation? तो the ability of living organism to adjust themselves to their surrounding is called adaptation. Means हर एक एनिमल में वो एबिलिटी होती है जिसकी वजह से वो अपने एनवायरनमेंट के सराउंडिंग में एडजस्ट कर सकता है, मीन्स रह सकता है, उसको हम उसका Adaptation कहते हैं। ठीक है, इसी रहने की एबिलिटी को हम Adaptation कहते हैं। दूसरे वर्ड में देखें तो adaptation are changes in structure या behaviour of organism that will allow to organism to survive in the habitat. ठीक है, यानी कि किसी भी एनिमल में उनकी स्ट्रक्चर और बिहेवियर में कुछ चेंजेस आ जाते हैं जिसकी वजह से वो किसी पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में सर्वाइव कर सकते हैं, इसे ही हम कहते हैं Adaptation. ठीक है, अब स्ट्रक्चर में कैसे चेंजेस आ सकते हैं? ठीक, जैसे कि देखो फिशेस होती हैं वो वाटर में रहती हैं, ठीक, तो वाटर में रहने के लिए उनके अंदर कुछ स्ट्रक्चरल चेंजेस भी हैं। कैसे? जैसे हम लोग हैं, हम लोग कहाँ रहते हैं? एक अच्छे खुले एनवायरनमेंट में रहते हैं, यहीं से सांस लेते हैं डायरेक्ट। ठीक, लेकिन फिशेस को अगर हम बाहर निकाल दें वाटर के तो वो लोग मर जाएंगे। क्यों मर जाएंगे? क्योंकि हमारे अंदर लंग्स प्रेजेंट हैं, हम डायरेक्ट हवा को अंदर ले सकते हैं और निकाल सकते हैं, लेकिन जो फिशेस होती है उनके अंदर लंग्स नहीं होते, उनके अंदर गिल्स प्रेजेंट होते हैं जो वाटर में मिक्स ऑक्सीजन को ले सकते हैं और वहीं से वो रेस्पिरेशन करते हैं। ठीक है, तो इस तरह से कई सारे स्ट्रक्चरल चेंजेस होते हैं अलग-अलग एनिमल में जो उनके एनवायरनमेंट में रहने के लिए चेंज हो जाते हैं, इसी को हम कहते हैं Adaptation. ठीक है, अब जैसे बर्ड्स हैं उनमें पंख लगे होते हैं उड़ने के लिए, ठीक है, तो वो उसके अकॉर्डिंग स्ट्रक्चरल चेंज है, है ना, इसी को Adaptation कहते हैं। जो वाइल्ड एनिमल होते हैं उनके बड़े-बड़े नेल होते हैं, किसी को क्लाउज होते हैं, मतलब काटने के लिए, नोचने के लिए, प्रीडेटर होते हैं ना, वो लोग मारते हैं, दूसरे जानवरों को मार के खा जाते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग वो एडॉप्टेड होते हैं। ठीक है, तो हम कह सकते हैं अलग-अलग एनिमल अलग-अलग जगह पर रहते हैं और उनमें कुछ स्ट्रक्चरल चेंजेस भी आ जाते हैं बॉडी में और कुछ बिहेवियर भी चेंज हो जाता है उनका, जिसकी वजह से वो उस एनवायरनमेंट में सर्वाइव कर सकते हैं। इसी नेचर को, इसी एबिलिटी को हम कहते हैं Adaptation. क्लियर हो गई बात। अब देखो एनवायरनमेंट के कंपोनेंट कौन-कौन से होते हैं। देखो एनवायरनमेंट में टू टाइप के कंपोनेंट मिलते हैं आपको। कंपोनेंट मतलब कि बात करें कि दो दो चीज़ें मिलती हैं, किसी भी एनवायरनमेंट में दो तरह की चीज़ें मिलती हैं। ठीक है, एक बायोटिक चीज़ें मिलती हैं, दूसरी एबायोटिक चीज़ें मिलती हैं। बायो का मतलब क्या होता है? लिविंग, यानी कि जितने भी लिविंग्स हैं, चाहे वो कोई प्लांट हो या एनिमल हो या बैक्टीरिया हो, फंजाई हो या कुछ भी हो, वो अगर जीवित है तो वो किस में आएगा? बायोटिक फैक्टर्स में आएगा। ठीक है, और अगर कोई नॉन लिविंग चीज़ें हैं, ठीक, नेचर से रिलेटेड है, मीन्स नेचुरल नॉन लिविंग चीज़ों को हम कहते हैं एबायोटिक। ठीक, अब ये एबायोटिक और बायोटिक दोनों एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते हैं। ठीक है, जैसे एबायोटिक में क्या आता है? एयर आती है और सॉइल आती है, लाइट आता है, वाटर आता है और सारी चीज़ें आती हैं। ठीक है, तो बायोटिक है मीन्स अगर लिविंग है तभी जो वो एबायोटिक चीज़ें हैं उनका वो यूज़ करेगा। ठीक है, अगर वो लिविंग नहीं होगा तो एबायोटिक चीज़ों को यूज़ करने वाला भी कोई नहीं होगा और उनकी साइकिल भी कंप्लीट नहीं होगी। ठीक है, तो हम कह सकते हैं एनवायरनमेंट के दो फैक्टर होते हैं, मीन्स दो कंपोनेंट होते हैं, बायोटिक जिसमें सारे लिविंग्स आ जाते हैं, चाहे वो एनिमल हो चाहे प्लांट हो, और एबायोटिक जिसमें भी नेचुरल, अ, अ, सारे नेचुरल फैक्टर्स आ जाते हैं, जैसे कि सॉइल है, एयर हो गई, वाटर हो गया और लाइट हो गई, ये सारी चीज़ें जिसके बिना एक लिविंग नहीं रह सकता, मीन्स जिसके बिना जीवन असंभव होता है, उनको हम एबायोटिक कह सकते हैं। ठीक है, तो ये एनवायरनमेंट के दो इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होते हैं। अब देखो हम लोग बिल्कुल एकदम डीप में जानेंगे कि Adaptation कैसे होता है। मीन्स अभी हमने बताया आपको कि कुछ अलग-अलग जगह पे रहने वाले एनिमल और प्लांट में कुछ स्ट्रक्चरल चेंजेस आ जाते हैं, कुछ बिहेवियर में चेंजेस आ जाता है, जिसकी वजह से वो उस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट में सर्वाइव कर सकता है। ठीक है, उसे ही हम Adaptation कहते हैं। तो उसको समझेंगे क्या चेंजेस आ रहे हैं। ठीक है, सबसे पहले Adaptation इन एक्वेटिक Habitat की करेंगे। ठीक है, तो एक्वेटिक Habitat में बहुत सारे प्लांट होते हैं, बहुत सारे एनिमल होते हैं, जिसमें हम कुछ एग्जाम्पल लेंगे जिसकी, जिसको हम समझाएंगे, क्योंकि हर, अगर हम सारे एग्जाम्पल लेने बैठ जाएंगे तो हर एक एग्जाम्पल की बात करें तो हर में अलग स्ट्रक्चरल चेंज होगा, अलग बिहेवियर होगा। तो हम कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों की बात करते हैं। ठीक है, जैसे कि एक्वेटिक Habitat में एक प्लांट आता है वेलिसनेरिया।
बहुत इंपॉर्टेंट है, नाम को बिल्कुल रट डालो, ठीक है। ये यूज़ एक्वेरियम, ज़्यादातर एक्वेरियम में यूज़ होता है और सबमर्ज्ड प्लांट है। सबमर्ज्ड मतलब कि वाटर के अंदर बिल्कुल, वाटर के अंदर बिल्कुल डूबा हुआ प्लांट है, सबमर्ज्ड, ठीक है। और फिक्स होता है, नीचे से ये सॉइल में फिक्स होता है, आपको प्लांट दिखा देते हैं। नीचे से ये सॉइल में देखो यहाँ पर फिक्स है और वाटर में इसकी सारे प्लांट पूरा वाटर के अंदर है, ठीक है। अब इनका जो स्टेम होता है वो होलो होता है। स्टेम जो होता है, स्टेम क्या है, मतलब नीचे से जो स्टेम निकल के ऊपर तक आ रहा है, जहाँ पर फ्लावर ऊपर लगा हुआ है, इसको जब आप ऐसे कट करोगे, ये मान लो स्टेम है इसका, इसको जब आप ऐसे करके कट करोगे, यहाँ से अगर कट कर लो तो कट करने के बाद आपको ऐसा स्ट्रक्चर दिखाई देगा। आप देखो ध्यान से, इसमें बहुत सारे होल होल दिख रहे हैं, ठीक है। तो हम कह सकते हैं इनका जो स्टेम होता है बहुत होलो होता है। होलो होने की वजह से ये ना तो बहुत ज़्यादा वाटर को नीचे से एब्जॉर्ब करके ऊपर लाते हैं और ना ही बहुत ज़्यादा वेटेड हो पाते हैं, हल्के रहते हैं, आराम से वाटर के अंदर सबमर्ज रहते हैं, सर्वाइव कर सकते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, स्ट्रक्चरल चेंजेस हो गया इसमें, ठीक है। यहाँ के जो आप लोग लैंड एरिया के जो प्लांट देखोगे उनके जो स्टेम होते हैं बहुत ही हार्ड होते हैं और वेटेड होते हैं, ठीक है, होलो नहीं होते हैं, एकदम सॉलिड होते हैं, है ना। लीव्स इनकी कैसी होती है, तो लॉन्ग टेप लाइक स्ट्रक्चर होता है लीफ का। और ये किस में हेल्प करती है, तो स्टैंड, प्लांट को सीधा खड़ा करने में भी हेल्प करती है और वाटर करंट को टॉलरेट करती है, मीन्स उसको करंट में भी वो अच्छा से आराम से रह सकती है। और लार्ज, एक लार्ज सरफेस एरिया प्रोवाइड होता है जिससे कि जो भी वो सनलाइट उसके अंदर आ रही है, वाटर के अंदर आ रही है, उसको अच्छे से एब्जॉर्ब कर सके, क्योंकि बिना सनलाइट के तो उनका भी नहीं काम चलेगा ना, उनको भी, प्लांट को भी लीफ के थ्रू फूड फॉर्म करना है, है ना, तो फूड फॉर्मेशन के लिए उनको ज़रूरी है। अब plant consist aerenchyma cell, aerenchyma इन्हीं को कहते हैं, ये जो बीच बीच में आपको होल होल दिख रहे हैं, यानी इनके अंदर एयर स्पेसेस प्रेजेंट हो जाते हैं, एयर इनके अंदर फिल हो जाती है इनके टिश्यूज़ के अंदर, जिसकी वजह से आराम से ये फ्लो कर सकते हैं, फ्लोट कर सकते हैं, तैर सकते हैं पानी के अंदर, ठीक है। इसलिए इसको कहते हैं हम एरेनकाइमा, ठीक है। उन्हीं सेल के अंदर एयर फिल हो जाती है जिसको कहते हैं हम एरेनकाइमा, जिसको वो बाउंसी बनाते हैं। वेलिसनेरिया पॉलिनेशन कैसे होता है और फर्टिलाइजेशन कैसे होता है, तो देखो इनका जो फ्लावर होता है वो बिल्कुल वाटर के सरफेस पे होता है, बिल्कुल वाटर के सरफेस पे, और जबकि ये क्या है, फीमेल फ्लावर है, और मेल फ्लावर लगभग यहाँ पर होता है बिल्कुल बेस पर। और जैसे ये लोग पॉलन ग्रेन रिलीज़ करते हैं, तैरते रहते हैं वाटर पे पॉलन ग्रेन के, और तैरते हुए ऊपर सरफेस पे आ जाते हैं, और जब वो सरफेस पे आते हैं तो फीमेल प्लांट को फर्टिलाइज करते हैं, ठीक है। तो इस तरह से फर्टिलाइजेशन भी इनका ईजी हो जाता है, ठीक है। वाटर के थ्रू ही इनका फर्टिलाइजेशन भी होता है, ठीक है। तो ये इनका एक स्पेशल टाइप का Habitat होता है जो एक्वेटिक Habitat है, ठीक है, जिसमें ये बिल्कुल अच्छे से सर्वाइव करने के लिए बने हैं। आराम से इनका स्ट्रक्चर ऐसे बना हुआ है कि मेल फ्लावर नीचे है, फीमेल फ्लावर ऊपर है, तो आराम से पॉलिनेशन भी हो जा रहा है, फर्टिलाइजेशन भी हो जा रहा है, ठीक। क्योंकि पॉलन ग्रेन उड़ के जाएगा कहाँ, यहाँ पर बह के वो ऊपर सरफेस पे ही आएगा, और जब सरफेस पे आएगा तो वो किसी ना किसी फ्ला-, मेल फीमेल फ्लावर से टकराएगा और उसको फर्टिलाइज करेगा, ठीक है। तो पूरा का पूरा स्ट्रक्चर आप लोग देखोगे अ, किसी भी Habitat में रहने वाले प्लांट का, वो उन्हीं के अकॉर्डिंग बिल्कुल बना होता है, ठीक है। अब नेक्स्ट है adaptation in lotus. Lotus flower को जब देखोगे आप लोग तो उसकी जब लीफ छुओगे ना, लीफ बिल्कुल एकदम वैक्सी होती हैं, ठीक है, बिल-, बिल्कुल उसमें वाटर एब्जॉर्ब नहीं होता, बिल्कुल वैक्सी होती हैं, जिससे वाटर इसमें एब्जॉर्प्शन भी नहीं होता है, वाटर की वजह से ये सड़ भी नहीं पाता है, ठीक है। तो लीफ कैसी होती है, leaf and stem thin coated with waxy layer, और स्टेम होलो होता है, हर एक, अ, एक्वेटिक प्लांट का स्टेम होलो होता है, ठीक है। फिक्स्ड होते हैं, सॉइल में फिक्स्ड होते हैं, आराम से फ्लोट करते रहते हैं। एयर स्पेसेस प्रेजेंट होते हैं। पेट्यूल, अब पेट्यूल क्या होता है, तो यहाँ से सॉइल से निकला हुआ ऊपर तक का जो स्ट्रक्चर होता है जिसको हम स्टेम कह रहे हैं, स्टेम को ही इसके पेटियोल कहते हैं, पेटियोल, क्योंकि ये एयर, बहुत सारे एयर सेल से बना हुआ होता है, एरेनकाइमा सेल से बना होता है, इसलिए इसको पेटियोल कहते हैं, ठीक है। स्टेम जैसा पूरा कन-, कंफर्म स्ट्रक्चर नहीं होता है इसका। लीव और plant coated with waxy layer, ये तो हो गई, ठीक है, ये हो गई बात। वैक्सी लेयर होती है जिसकी वजह से वाटर इसको ख़राब नहीं करता, सड़ाता नहीं है। जब वाटर एब्जॉर्ब नहीं होगा तो इसको नहीं सड़ाएगा, ठीक है। तो इस तरह से कुछ Adaptation होता है लोटस प्लांट में। अब एक्वेटिक एनिमल कैसे एडॉप्टेड होते हैं, ठीक। तो एक तो हमने अभी आपको Habitat इनका, अ, नेचर फीचर्स बताया था, स्ट्रक्चर बताया था कि इनमें गिल्स प्रेजेंट होते हैं, है ना, कि रेस्पिरेशन के लिए हर एक एक्वेटिक एनिमल में गिल्स प्रेजेंट होते हैं। ये लोग क्या करते हैं, इसी गिल से, गिल्स के थ्रू वाटर में घुली हुई ऑक्सीजन को ये लोग ले लेते हैं, ठीक है। और इनका जो बॉडी होता है स्ट्रीम लाइन होता है, स्ट्रीम मतलब कि इस तरह बोट शेप बॉडी होता है, जिसकी वजह से ये लोग आराम से पानी के आगे की धाराओं को नीचे, करंट को पीछे छोड़ते जाते हैं और आराम से आगे निकल के तैरते जाते हैं, ठीक है, एक्वेटिक एनिमल में। अब लोकोमोटरी ऑर्गन्स होते हैं, बहुत सारे फिन्स होते हैं। यहाँ पर देखो आप लोग बहुत सारे इनके फिन दिख रहे हैं। ये एक साइड फिन्स होते हैं जिसको हम कहते हैं डॉ-, अ, क्या पेक्टोरल फिन कहेंगे, ठीक है। डोर्सल फिन होते हैं, जस्ट ऊपर पीठ की तरफ एक फिन होता है, ठीक है। कॉडल फिन होते हैं जो पीछे की तरफ होते हैं, बिल्कुल टेल लाइक स्ट्रक्चर बनाते हैं। तो ये हर एक फिन अलग-अलग तरीके से इनको हेल्प करता है मूवमेंट में, डायरेक्शन बताता है और आराम से तैरने के लिए हेल्प करता है, ठीक है। बॉडी इनकी पूरी की पूरी कवर होती है स्केल से, जिसकी वजह से ये वाटर की, वाटर में सड़ते नहीं हैं, ख़राब नहीं होते हैं, ठीक है। जैसे कि आप लोग प्लांट में देखे थे एक वैक्सी कोड कोडिंग होती है, वैसे इनमें स्केल होते हैं, ठीक है। जब भी आप लोग फिशेस देखोगे तो उसमें एक आपको बिल्कुल पतली पतली सी स्केल्स दिखेंगी, ठीक। अब कुछ स्पेसिफिक कुछ फिशेज ऐसी भी होती है जिसके अंदर स्विम ब्लैडर भी पाया जाता है। स्विम ब्लैडर मतलब उनके अंदर एक एयर का बना हुआ एक ऐसा ब्लैडर फॉर्म स्ट्रक्चर होता है जिसको हम स्विम ब्लैडर कहते हैं, जिसकी वजह से आराम से ये बिल्कुल धीरे धीरे पानी में तैरती हुई चली जाती हैं, ठीक। तो इस तरह का कुछ स्ट्रक्चर होता है एक्वेटिक एनिमल का, जिसकी वजह से वो वहाँ पर सर्वाइव कर सकती है। Adaptation इन Desert Habitat. अब हम लोग Desert Habitat की तरफ चलते हैं, ठीक। तो Desert Habitat कैसा होता है? Desert Habitat आप लोगों ने सुना होगा या देखा होगा, तो बहुत ही ज़्यादा हॉट रीजन होता है। यहाँ पर नाइट के टाइम पे ठंडा भी हो जाता है, वाटर बहुत कम होता है, और वाटर कम होगा तो प्लांट भी कम होंगे और एनिमल्स भी कम होंगे, ठीक है। तो यहाँ पे रहने वाले जो एनिमल होते हैं, प्लांट होते हैं, उनको मेनली टू चीज़ें हैं, दो फैक्टर्स हैं जिससे लड़ना होता है, ठीक है। एक तो लैक ऑफ वाटर, वाटर की कमी होती है। अगर वाटर की कमी को वो सह सकता है, टॉलरेट कर सकता है वो एनिमल या प्लांट, तो वहाँ पर सर्वाइव कर सकता है। और दूसरी चीज़, वहाँ एक्सट्रीम टेम्परेचर होता है। इतना हाई टेम्परेचर में जब कोई एनिमल या प्लांट सर्वाइव कर सकता है तो वो Desert पे रह सकता है, ठीक है। तो यानी कि दो मेन चीज़ें हैं, दो मेन फैक्टर हैं जिसमें उस हर एक एनिमल को सर्वाइव करना होता है जहाँ पे वो जो वो Desert में रहता है, सॉरी। तो बेसिकली यहाँ के जो एनिमल आपको जो रेप्टाइल्स हैं, जैसे कि रैट यहाँ पर स्पेशल टाइप के होते हैं और यहाँ स्नेक होते हैं, ये लोग क्या करते हैं, बरो बना कर रहते हैं, बिल बना कर रहते हैं, जिसकी वजह से ये लोग बाहर का जो आउटसाइड का टेम्परेचर रहता है, हॉट टेम्परेचर, उससे बचे रहते हैं, ठीक। अंदर वो बिल में छिपे रहते हैं और जब रात में निकलते हैं, जब टेम्परेचर उनके बैलेंस में होता है, तब वो निकलते हैं बाहर, फूड को सर्च करते हैं, इधर उधर ढूंढते हैं, पानी ढूंढते हैं, फूड वूड को सर्च करके फिर से जैसे ही दिन होता है फिर वो अंदर चले जाते हैं, ठीक है। तो इस तरह के कुछ उनमें Adaptation हो जाते हैं, ठीक है। अब जैसे कैमल की बात करें, ठीक, कैमल एक तरह का Desert एनिमल है, आप लोगों को पता होगा, जिसको हम क्या कहते हैं, शिप, इसका Desert का शिप भी कहते हैं, है ना। तो कैमल होता है वो, क्यों कहते हैं शिप? क्योंकि इनके जो फीट होते हैं, फीट पैर होते हैं, बिल्कुल पैडेड स्ट्रक्चर होते हैं, थोड़े फैले हुए होते हैं, जो सॉइल में सिंक होने से इनको बचाते हैं और आराम से ये तेज़ी से वॉक कर सकते हैं उस सॉइल पे, ठीक है। अगर हम लोग को छोड़ दिया जाए तो वहाँ पर जो बालू वाली मिट्टी होती है, मीन्स बालू जो होती है, सैंड होती है, वहाँ पे हम लोग वॉक कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि हमारे पैर उसके अंदर सिंक कर जाएंगे, धंस जाएंगे। लेकिन इन लोग के पैड पैर पैडेड बने होते हैं, मतलब एक बड़ा सा पैड लाइक स्ट्रक्चर होता है, फैले हुए बने होते हैं फीट इनके, जिसकी वजह से आराम से ये तेज़ी से वॉक कर सकते हैं वहाँ पर, इसीलिए इनको हम कहते हैं शिप ऑफ रेगिस्तान, ठीक है। तो लॉन्ग आई शेडेड होते हैं इनके, जो eye shadows means eye lashes होते हैं, सॉरी, आई लैशेज भी बहुत बड़े बड़े होते हैं कि जैसे सैंड है उड़ के तेज़ी से विंड के साथ आती है तो इनकी जस्ट आंखों में ना आ जाए, तो इसको वो रोकने के लिए आई लैशेज बहुत बड़े बड़े से होते हैं। नॉस्ट्रिल इनके थोड़े से बंद होते हैं कि नाक के अंदर इनके बहुत ज़्यादा डस्ट है या फिर सैंड पार्टिकल इनके अंदर ना चले जाएँ, ठीक। माउथ इनका बहुत ही लेदरी होता है जिसकी वजह से वहाँ पे पाई जानी जो पानी पाई जाने वाली जो वेजिटेशंस है बहुत ज़्यादा स्पाइनी थॉर्नी होती है। मीन्स वहाँ के प्लांट कैसे होंगे, बहुत ज़्यादा स्पाइनी होते हैं जिसमें कांटे बहुत ज़्यादा होते हैं, थॉर्नी होते हैं, ठीक है। तो इस तरह के वेजिटेशन को खाने में सुटेबल हो, इस तरह का इनका माउथ होता है, थोड़ा लेदरी स्ट्रक्चर होता है माउथ का, ठीक है। और सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है हम्प होता है इनमें। हम्प मतलब कि इस तरह का एक कूबड़ कह सकते हैं इसको हिंदी में, हम्प होता है जिसमें फैट का स्टोरेज होता है, जिसकी वजह से ये लोग बहुत लंबा लंबा टाइम बिना कुछ खाए पिए रह सकते हैं और दूर तक चले जाते हैं, ठीक है। अगर इनको एक एक बार इन्होंने खाना खा लिया उसके बाद दूर तक ये चले जाएंगे, उनको खाने पीने की ज़रूरत नहीं है, ठीक। क्यों? क्योंकि तीन से चार दिन तक इनके हम्प में फैट स्टोर होता है। जब भी कभी इनको एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है तो ये फैट ब्रेक डाउन होता है, इनको एनर्जी भी प्रोवाइड करता है प्लस वाटर भी प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर होता है। और एक सोचो इतना बड़ा स्ट्रक्चरल चेंज पाया जाता है एक Desert एनिमल में, ठीक है, जो कैमल है। अब देखो एक क्वेश्चन आता है, water saving adaptation see in camel. Camel में वाटर सेविंग Adaptation कौन कौन से कैरेक्टर होते हैं? तो कुछ कैरेक्टर ऐसे होते हैं जिससे इन कैमल का वाटर सेव होता है। कौन कौन से होते हैं? जैसे कि लिटिल एंड थिक यूरिन। इन लोगों का जो यूरिन ये लोग पास करते हैं, टॉयलेट करते हैं, तो वो थोड़ा थिक होता है और बहुत कम अमाउंट में ये लोग पास करते हैं, ठीक है। तो जिससे वाटर इनका सेव होता है, ठीक है। एक तो ये हो गया। दूसरी बात, सेमी ड्राई फीसेस होता है। मीन्स ये लोग जो पॉटी करते हैं, पॉटी फीसेस करते हैं, ये लोग का सेमी ड्राई होता है, मीन्स बहुत ज़्यादा पतला नहीं होता है, जिससे वाटर लॉस नहीं होता है, ठीक है। दूसरी बात, स्वेटिंग इनमें बहुत कम होती है, बहुत कम होती है। ये लोग आउटसाइड का जो टेम्परेचर होता है ना, 400 टू 450 डिग्री सेल्सियस, उतना टेम्परेचर टॉलरेट कर सकते हैं। सोचो हम लोग की बॉडी का टेम्परेचर कितना है, 37 डिग्री सी, ठीक, और Desert में 400 टू 500 डिग्री सी टेम्परेचर होता है, ठीक है, वो टॉलरेट कर सकता है कैमल।
ठीक है, तो ये होता है। इनकी बॉडी का खुद का टेम्परेचर 410 से लेके 420 डिग्री टेम्परेचर होता है, ठीक है। तो और इससे भी वाटर सेव होता है। स्लो ब्रीथिंग, वाटर मतलब ये लोग स्वेटिंग नहीं करते हैं, मीन्स हम लोग के अंदर पसीना आता है तो हम लोग का वाटर लॉस होता रहता है, इन लोगों में कोई स्वेटिंग नहीं होता, पसीना ही नहीं आता है, ठीक। स्लो ब्रीथ करते हैं, ब्रीथिंग स्लो करते हैं तो अंदर से जो वाटर वेपर बाहर निकलता है वो बहुत कम अमाउंट में निकलेगा, ठीक है। तो स्लो स्लो ब्रीथिंग करते हैं। वाटर स्टोरेज इन मसल्स, इनकी जो मसल्स होती हैं वो भी स्पेशल टाइप की बनी होती है जिसमें वाटर का स्टोरेज होता है, ठीक है। ये लोग बहुत सारा पानी एक बार में पी लेते हैं और बहुत टाइम तक इनका पानी चल जाता है, ठीक है, क्योंकि अलग-अलग मसल्स तक इनकी वाटर को स्टोर करती हैं। Water from the fat of hump, water इनको फैट के फॉर्म में भी मिलता है, मीन्स जो हम्प होता है यहाँ से ये लोग भी, ये जो फैट जमा हो जाता है यहाँ पर, इस फैट को तोड़ के ये लोग वाटर भी निकाल लेते हैं और प्लस एनर्जी भी निकाल लेते हैं, जो इनको दोनों की ज़रूरत है, ठीक है। तो अगर आपको क्वेश्चन आता है वाटर सेविंग Adaptation कैमल में कैसे होता है, तो आपको ये सारे पॉइंट वहाँ पर राइट करने होंगे, ओके। अब cacti are adopted in desert. Cacti किसे कहते हैं? तो cactus प्लांट को हम कैक्टी कहते हैं, जिनके बहुत बड़े बड़े से आपको कांटे वाले स्ट्रक्चर देखने को मिलते हैं, इनको हम कैक्टी कहते हैं या cactus प्लांट कहते हैं। तो ये जो पूरा स्ट्रक्चर है ना, ये जो कांटे वाला, ये कांटे नहीं है, ये कांटे हैं लीफ का मॉडिफाइड स्ट्रक्चर। मीन्स यहाँ के जो प्लांट आप लोग देखते हो, मीन्स अपने एरिया के जो प्लांट देखते हो, वहाँ पर क्या है, लीफ आपको दिखती है हर एक प्लांट में। पीपल में देखोगे, मैंगो में देखोगे, बनाना में देखोगे, तो उसमें आपको लीफ दिखेगी। लेकिन यहाँ पर लीफ ही लीफ ही किस में कन्वर्ट हो जाती है, कांटे में कन्वर्ट हो जाती है, ठीक है। और इनका जो पूरा स्टेम है ये पूरा लीफ लाइक थोड़ा सा फ्लैटेड हो जाता है, जिससे क्या करे, ग्रीन हो सके, एक फ्लैटेड स्ट्रक्चर फॉर्म कर सके और फूड का फॉर्मेशन कर सकते हैं, ठीक है। अब ये लोग कांटे जैसे स्ट्रक्चर में क्यों कन्वर्ट हो जाते हैं? क्योंकि आप लोगों ने सुना होगा, पढ़ा होगा कि यहाँ की जो लीव्स होती हैं, लीव्स में बहुत सारे स्टोमेटा होते हैं, और स्टोमेटा क्या करते हैं, प्लांट के थ्रू अब्जॉर्ब किए हुए वाटर का 99% इवेपोरेट कर देते हैं। मीन्स बहुत सारा वाटर लॉस लीफ की वजह से होता है, क्योंकि उसमें स्टोमेटा पाए जाते हैं। अब यहाँ के प्लांट में सोचो लीफ ही नहीं है, लीफ ही चेंज हो गई है कांटे जैसे स्ट्रक्चर में, तो इसमें वाटर का लॉस कैसे होगा, नहीं हो सकता, ठीक है। तो इतना बड़ा Adaptation पाया जाता है Desert cactus प्लांट में, ठीक है। और stem converted into thick waxy layer रिटेन वाटर, वाटर को स्टोर करती है और इसके एक वैक्सी लेयर की तरह फॉर्म करता है पूरा पूरा स्टेम, ठीक है। लेदरी आप, आप लोग देखोगे कौन सा प्लांट है, एलोवेरा का देखे होगे तो जो आप लीफ देखते हो और जो कांटे देखते हो, कांटे क्या है वो लीफ है, और जो पूरा पूरा स्टेम जैसा स्ट्रक्चर देखते हो, लीफ जैसा स्ट्रक्चर, वो क्या है, एक स्टेम है जो फ्लैटेड स्टेम हो जाता है, थिक हो जाता है, वैक्सी हो जाता है, वाटर को स्टोर करता है, उसके अंदर जेली जैसा पदार्थ मिलता है ना आपको, वो वाटर को स्टोर करता है, ठीक है। रूट इनकी जो है cactus की डीप इनसाइड सॉइल के अंदर डीप तक जाती है और प्लांट को इरेक्ट करती है और वाटर, अंडरग्राउंड वाटर को लेने में, एब्जॉर्ब करने में हेल्प करती है, ठीक है। तो देख रहे हो आप लोग किस तरह से, किस तरह से उनके स्ट्रक्चर में भी चेंज आ रहा है, उनकी जगह को चेंज होकर, ठीक है। मीन्स उनकी जगह चेंज हो रही है तो उनके स्ट्रक्चर में भी चेंजेस आ रहे हैं। फिर Adaptation इन माउंटेन Habitat. अब माउंटेन Habitat में ऐसा क्या खास होता है, तो माउंटेन Habitat बहुत ही कोल्ड होता है, विंड बहुत ज़्यादा यहाँ पर चल रही होती है, रेन भी प्रेजेंट होती है, ठीक। तो इन सब चीज़ों को टॉलरेट करने का जो स्ट्रक्चर होता है वो चेंज होता है माउंटेन Habitat वाले एनिमल और प्लांट में, ठीक है। जैसे कि एनिमल की अगर बात करें तो इनमें क्या होगा, थिक स्किन, इनकी जो एनिमल की स्किन होगी बहुत ही थिक होगी जिससे इनको ठंड कम लगेगी। कवर्ड विद फर, फर से कवर्ड होती है, छोटे छोटे हेयर लाइक स्ट्रक्चर से कवर्ड होती है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख रहे हो याक है, तो इनमें बहुत सारे हेयर हैं और इनकी स्किन बहुत ज़्यादा थिक होती है, जिसकी वजह से क्या करता है, इनको ठंड नहीं लगती है, इतनी ज़्यादा ठंड में भी उनको ठंड नहीं लगती है। और थिक लेयर ऑफ फैट, इनकी स्किन जो होती है, इनके इस स्किन के नीचे एक फैट की एक मोटी लेयर पूरी पाई जाती है, जिसकी वजह से इनको ठंड का एहसास ही नहीं होता, ठीक है। स्ट्रॉन्ग हूफ्स पाए जाते हैं, स्ट्रॉन्ग हूफ्स आप लोग देख सकते हो इस एनिमल को किस तरह से ये इतने बड़े माउंटेन में आराम से चल पा रहा है, चढ़ पा रहा है, आप नहीं चढ़ सकते हो, ठीक है। और इनके जो हूफ्स होते हैं, मीन्स इनके पंजे इतने स्ट्रॉन्ग होते हैं, अच्छे से इनको अच्छे से ग्रिप होती है इनकी और अच्छे से पकड़ पकड़ के लोग ऊपर तक चढ़ पाते हैं। हॉर्न इनकी देखो कितनी मजबूत होती है और चढ़ते भी हैं, गिरते भी हैं, लेकिन ज़्यादातर ये एडॉप्टेड, एडाप्टेड होते हैं स्ट्रक्चर, ठीक है। तो ये माउंटेनियस Habitat के स्ट्रक्चर है। अब adaptation in plant in mountain, plant जो होते हैं माउंटेन के वो कैसे होते हैं, तो उनके प्लांट जो होते हैं ज़्यादातर आप लोगों को उनकी लीफ निडल लाइक मिलेगी और वैक्सी कोटेड मिलेगी, जिससे कि निडल लाइक लीफ होगी तो क्या होगा, जब भी उसमें स्नोफॉल होगी, ठीक है, बहुत सारी स्नोफॉल होती रहती है माउंटेन रीजन में, तो स्नोफॉल होगी तो अगर लीफ अगर फ्लैटेड है तो वहाँ पर रुकेगी स्नो, प्लांट को ख़राब करेगी। लेकिन अगर आपकी जो लीफ है वो इस निडल लाइक है, मतलब सुई जैसी है, तो जितनी भी स्नो आएगी वो नीचे तुरंत गिर जाएगी, प्लांट पे रुकेगी नहीं ज़्यादा देर तक, ठीक है। और रुकेगी भी तो उन पूरी पूरे के प्लांट में वैक्सी कोटिंग होती है जिससे वो प्लांट, प्लांट को जल्दी ख़राब नहीं करती, ठीक है। तो इस तरह का स्ट्रक्चर हो जाता है माउंटेन प्लांट में। थिक Thick part protect against cold, ठीक है, कोल्ड से जो उनका थिक पार्ट होता है वो कोल्ड से इसको प्रोटेक्ट करता है। कोन शेप ट्री होता है, कोन शेप ट्री मतलब इस तरह का शेप का ट्री होता है जिससे अगर स्नोफॉल होगी तो वो साइड साइड से निकल कर नीचे गिर जाएगी, इस प्लांट पे नहीं रुकेगी, ठीक है। Pine with cone which protect seed for severe cold, means pine, जो पाइन एक प्लांट होता है उनमें फ्लावर, उनका जो सीड होता है वो कोड मीन्स सीड जो होता है वो कोन लाइक होता है, इस तरह का कोन लाइक सीड होता है जो कि, और कोन लाइक भी होता है और वुडन स्ट्रक्चर होता है। जो इसके अंदर जो सीड हो रहा होता है उस सीड को सीवियर कोल्ड से बचाता है, ठीक है। तो आप देखो कितने सारे एडॉप्टेशन पाए जाते हैं माउंटेन प्लांट में। अब adaptation in air habitat, air habitat में पाए जाने वाले कौन है, जैसे बहुत सारी बर्ड्स हैं, इंसेक्ट्स हैं, ये लोग क्या करते हैं इस इस हिसाब से एडॉप्टेड होती हैं। तो इनके अंदर भी बहुत सारा एडॉप्टेशन होता है, जैसे कि bird have well developed flight muscles, इनके अंदर फ्लाइट मसल्स इतनी ज़्यादा डेवलप्ड होती हैं कि अच्छे से घुमा घुमा के अपने अपने विंग्स को अच्छे से ये, ये जो विंग्स लगे हैं ना इनके, सॉरी देख तो ये जो इनके विंग्स लगे होते हैं, विंग्स पूरा टाइम ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे लोग कैसे कर लेती हैं, क्योंकि इनके अंदर बहुत स्ट्रॉन्ग फ्लाइट मसल्स प्रेजेंट होती हैं जिसकी वजह से ये लोग आराम से हवा में उड़ सकते हैं, ठीक है। तो एक तो ये हो गया स्ट्रक्चर। दूसरा जो इनके फॉरलिम्ब होते हैं, मतलब हम लोगों के जैसे आगे के हाथ होते हैं उस तरह से इनके आगे के जो हाथ होते हैं वो विंग में मॉडिफाइड होते हैं, मीन्स विंग्स फॉर्म करते हैं। हम लोग के आगे हाथ होते हैं लेकिन इन लोगों के पूरे विंग्स होते हैं। दूसरी बात, होलो बोन होती है इनकी बॉडी के अंदर। आप लोग किसी भी बर्ड को जब उठाओगे तो बहुत लाइट वेट होती है। क्यों होती है? क्योंकि इनके अंदर जो बोन प्रेजेंट होती है वो होलो होती है, ठीक है। बोन इनकी पाइप लाइक होती है जिसमें जो सॉलिड नहीं होती। हम लोग की बोन सॉलिड होती है जिस वजह से हम लोग का वेट बहुत ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। जो टेल होती है ये इनके डायरेक्शन को हेल्प करती है फ्लाइट के टाइम पे। और स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है, जैसे कि आप लोग को वाटर एक्वेटिक प्लांट एनिमल में मिली थी स्ट्रीमलाइन बॉडी, मतलब बोट शेप बॉडी होती है जो आराम से हवा में तैरने में इनको हेल्प करती है, ठीक है, उड़ने में हेल्प करती है। और वार्म ब्लडेड एनिमल होते हैं। वार्म ब्लडेड एनिमल होते हैं, क्यों होते हैं? वार्म ब्लडेड का मतलब होता है ऐसे एनिमल जिनका जो लोग बाहर के टेम्परेचर के अकॉर्डिंग अपने बॉडी का टेम्परेचर चेंज कर सकते हैं, उनको कहते हैं वार्म ब्लडेड एनिमल, ठीक। अब जैसे बर्ड्स हैं ये लोग इतनी इतनी हाइट तक उड़ के जाते हैं, ठीक है। अब आप लोगों ने ये भी पढ़ा होगा कि आप जितनी भी हाइट तक जाओगे, जितनी ज़्यादा हाइट तक जाओगे उतनी ज़्यादा हाइट में टेम्परेचर इंक्रीज़ होता रहता है, सॉरी डिक्रीज़ होता रहता है। मीन्स इतना कम टेम्परेचर हो जाता है, बिल्कुल कोल्ड हो जाता है रीजन, उस कोल्ड रीजन में भी जाके एक बर्ड सर्वाइव कर जाती है। क्यों कर जाती है? क्योंकि वो वार्म ब्लडेड होती है, वो अपनी बॉडी का टेम्परेचर चेंज कर सकती है। ओके, तो इस तरह से सोचो Adaptation होते हैं। Adaptation in seed for transport through air, ठीक है। तो एयर में, एयर के थ्रू सीड का ट्रांसपोर्ट भी होता है। जैसे कुछ सीड ऐसे होते हैं बहुत ज़्यादा लाइट वेट होते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा लाइट वेट होते हैं। कुछ सीड में विंग्स जैसे स्ट्रक्चर पाए जाते हैं जो उनको फ्लाई करने में हेल्प करते हैं दूर दूर, और फ्लफ़ी हेयर पाए जाते हैं, फ्लाई करने में हेल्प करते हैं, कैरिंग लॉन्ग डिस्टेंस, वो एक लॉन्ग डिस्टेंस कवर कर सकते हैं, ठीक है। कहने का मतलब है कुछ प्लांट के सीड इतने हल्के होते हैं और उनमें कुछ विंग लाइक या फिर कुछ पफी हेयर लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, जिसकी वजह से वो बाई विंड बाई एयर वो उड़ के एक जगह से दूसरी जगह पर चले जाते हैं और वहीं पर डिस्पर्जल करते हैं। डिस्पर्जल का मतलब क्या होता है? मीन्स नए पेड़ को जन्म देना, नए प्लांट को जन्म देना, ठीक है। तो दूर दूर तक यहाँ के जो सीड है उड़कर विंड के थ्रू चले जाते हैं और नया प्लांट बनाते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ, आप यहाँ पर भी Adaptation देख रहे हो, सीड का Adaptation देख रहे हो। वो सीड को उड़ने के लिए उसमें विंग्स प्रेजेंट हैं, उस सीड को उड़ने के लिए उसमें फ्लफ़ी हेयर प्रेजेंट हैं। तो ये क्या है, एक मॉडिफिकेशन है, एक Adaptation है जो विंड के थ्रू उनका डिस्पर्जल कर रहा है, ठीक है। तो इस तरह से Adaptation आप समझ गए होंगे, ठीक। तो यहाँ से हो जाता है आपका चैप्टर कंप्लीट। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.